हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, Chinese Calendar को लेकर गर्भवती महिलाएं कंफ्यूजन में रहती हैं कि वो इस calendar को किस तरीके से देखें और कैसे वो जेंडर प्रेडिक्ट इससे कर सकती हैं। तो इस calendar को देखने में अगर आपको भी कंफ्यूजन हो रहा है कि आप किस तरीके से इसे देखें, तो आज की ये video आपके लिए है। जानने के लिए video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और video को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले बता दूं कि Chinese Calendar जो है चाइना में बनाया गया था और स्पेशली ये जेंडर प्रिडिक्ट करने के लिए ही बनाया गया था और आज भी ये calendar वहाँ पर म्यूजियम में रखा गया है। Chinese Calendar की खासियत ये है कि ये चंद्रमा की चाल पर डिपेंड करता है और भारत का जो calendar है उससे एक साल आगे होता है, क्योंकि भारत का calendar जो है सूर्य की चाल पर डिपेंड करता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि Chinese Calendar आपको किस तरीके से देखना है। Chinese Calendar जो है दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला आपकी एज पर, आपकी एज कितनी है, और दूसरा आपने किस मंथ में कंसीव किया है।
तो दोस्तों, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है Chinese Calendar। इस calendar में आप देख पा रहे होंगे ऊपर की साइड एज दर्शाई गई है जो कि 18 से लेकर 45 वर्ष है और साइड में मंथ दर्शाए गए हैं। तो आपको यहाँ पर वही मंथ चूज करना है जिस मंथ में आपने कंसीव किया हो। साथ ही यहाँ पर आपको दो लेटर्स दिख रहे होंगे जो कि बी और जी है। तो बी इंडिकेट करता है बेबी बॉय को और जी इंडिकेट करता है बेबी गर्ल को। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कहा कि अगर आपकी एज 29 इयर्स है तो आपको एक साल इसमें बढ़ा लेना है, यानी कि आपको एज रखनी है 30 इयर्स। और कंसीव मंथ अगर आपका फरवरी है तो आप इस चार्ट में देख पा रहे होंगे कि 30 एज के साथ फरवरी मंथ में अगर आप जाते हैं तो बेबी गर्ल यहाँ पर इंडिकेट किया गया है। तो इसका मतलब है कि आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है।
तो इस तरीके से जब आप Chinese Calendar देखते हैं तो इससे आप आसानी से जेंडर प्रेडिक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ इस calendar को लेकर आपके जो भी कंफ्यूजन्स होंगे वो क्लियर हो चुके होंगे। इन केस कोई भी कंफ्यूजन अगर आपको अभी भी रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अंत में आपको बता दूं ये calendar 100% सही नहीं होता, लेकिन फिर भी 99% ये calendar सही जेंडर प्रेडिक्ट कर सकता है। तो उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।